दोस्तों, आज हम लोग बनाएँगे उड़ीसा की फेमस मिठाई rasabali. ये खाने में तो टेस्टी है ही, इसे बनाना भी बहुत आसान है। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं rasabali बनाना। तो rasabali बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 200 ग्राम पनीर लिया है। पनीर को अच्छी तरह से क्रम्बल कर लेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं अच्छे से पनीर को क्रम्बल कर लेना है। अब हथेली की मदद से इस तरह से हम पनीर को अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसी तरह से हथेली से हमें पनीर को अच्छे से मिक्स करना है। इसका हमें सॉफ्ट और स्मूथ डो बनाकर तैयार करना है। पाँच मिनट हाथों से इसे इस तरह से हम हथेली से रब करेंगे। और अब पाँच मिनट के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच मैदा और एक चम्मच सूजी। अब सभी चीज़ों को अच्छी तरह से वापस से हथेली से इस तरह से मिक्स करेंगे। हथेली से इसी तरह से हमें इसे मिक्स करना है और इसका हमें स्मूथ और सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करना है। दोस्तों, अगर चैनल पर पहली बार आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो डो हमारा बनकर रेडी है और अब हम क्या करेंगे, अब हम इसके छोटे छोटे बॉल बनाएँगे और हल्के हल्के हाथों से इसे दबाते हुए इस तरह से हम इसकी टिकिया बनाकर तैयार करेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। और सारे डो से हम इसी तरह से टिकिया बनाकर तैयार कर लेंगे। हल्के हल्के हाथों से इसे प्रेस करना है, उसके बाद इस तरह से हम इसे फैला देंगे और इस तरह से इसका हम टिकिया बनाकर तैयार कर लेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, अब हम कढ़ाई में लेंगे तेल। तो मैंने रिफाइन ऑयल लिया है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो एक एक करके हम तेल में इस टिकिया को डाल देंगे और उलटते पलटते हुए दोनों साइड से इसे लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे हमें फ्राई करना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये फ्राई हो चुका है, इतना ही हम इसे फ्राई करेंगे। अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे और इसी तरह से सारे बचे हुए टिकिया को हम फ्राई कर लेंगे। तो सारे टिकिया को हमें फ्राई कर लेना है सेम प्रोसेस से। जब ये सारा फ्राई हो जाएगा तब दूसरे बर्तन में हम लेंगे एक लीटर फुल क्रीम दूध और दूध को हाई फ्लेम पे हमें अच्छी तरह से उबाल लेना है। 10 से 12 मिनट तक दूध को हमें अच्छे से उबालना है हाई फ्लेम पे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक कप चीनी और चीनी को अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। तो अच्छी तरह से हमें चीनी को मिक्स करना है और जब चीनी अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे एक कप मिल्क पाउडर। अगर इसे आप मेज़रमेंट करें तो ये पाँच चम्मच मिल्क पाउडर है। अच्छी तरह से मिल्क पाउडर को भी मिक्स कर देंगे, इसमें लम्स बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और अब हम सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे और हाई फ्लेम पे इसे हमें तब तक पकाना है जब तक इसकी क्वांटिटी आधी ना हो जाए। कंटिन्यू इसे हमें चलाते भी रहना है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है, इतना ही हमें इसे पकाना है दूध को। तो अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और सारे फ्राई किए हुए टिकिया को हम दूध में इस तरह से डिप कर देंगे। और गार्निशिंग के लिए अब इसके ऊपर से हम डालेंगे ड्राई फ्रूट। तो ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद का कोई भी ले सकते हैं। अब हम इसे सर्विंग बाउल में सर्व करेंगे। दोस्तों, एक बार rasabali मिठाई आप मेरे तरीके से बना कर देखिएगा, आपको ये रेसिपी बहुत ही आसान लगेगी और ये टेस्टी तो है ही। आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब ऊपर से हम इसके ऊपर लगा देंगे चांदी का वर्क, इसे और भी ज़्यादा टेस्टी दिखेगी, जैसा कि आप देख सकते हैं। बिल्कुल शाही लुक है इसका। तो दोस्तों, आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। आप इसे किसी भी ओकेजन पर बना सकते हैं, किसी भी तीज त्यौहार पर आप इस मिठाई को बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है ये खाने में। आप जैसा कि देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट बनी है। तो दोस्तों जल्द ही मिलते हैं ऐसे ही इजी टेस्टी नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ध्यान रखें। Bye bye.